एत्मादपुर विधानसभा से डॉक्टर बीरेंद्र सिंह चौहान पर सपा ने भरोसा जताया है। इनसे बात करते हैं, जानते हैं। सबसे पहले तो आप भाजपा से आए हैं, बीजेपी से आए हैं, ऐसा क्या हुआ बीजेपी में, क्या मोह भंग हुआ आपका जो आपको सपा की तरफ आना पड़ा?
भारतीय जनता पार्टी 2017 में मैंने ज्वाइन की थी। 2017 से लेके अब तक भारतीय जनता पार्टी ने शिक्षा, शिक्षक और छात्रों के समाधान के लिए तमाम वादे किए थे। मैं उत्तर प्रदेश विश्वविद्यालय महाविद्यालय शिक्षक महासंघ का अध्यक्ष हूँ। तमाम मुद्दों को लेकर हमारी सरकार से वार्ता हुई, लेकिन आज तक इस सरकार ने शिक्षा को चौपट करने के अलावा कोई काम नहीं किया। शिक्षा का बाजारीकरण जिस देश में, जिस प्रदेश में हो जाएगा तो जो वंचित और गरीब समाज का तबका है वो अपने बच्चों को शिक्षा से शिक्षा नहीं दिला सकता और बिना शिक्षा के किसी भी देश का विकास नहीं हो सकता। तो मुझे लगा कि न ये सरकार शिक्षा का काम कर सकती, कर रही है। किसानों के साथ तमाम वादे किए थे, किसानों के साथ इन्होंने सब वादों पर खरी नहीं उतरी। जहाँ तक नौजवान रोजगार की आशा को लेके 2017 में भारतीय जनता पार्टी से जुड़ने का काम किया था, नौजवानों को कोई रोजगार देने का काम नहीं किया। रोजगार तो अलग, इस सरकार ने रोजगार छीनने का काम किया। तमाम शिक्षक हमारे प्राथमिक के बाहर का रास्ता दिखाने का काम कर दिया इस सरकार ने। तमाम आंदोलन चार चार पाँच पाँच लाख की संख्या में आंदोलन हुए लखनऊ में, लेकिन इस सरकार को, सरकार की कुंभकर्णी निद्रा खत्म नहीं हुई। अब जो विकास की बात है, जहाँ तक ये झूठे वादा करते हैं, एत्मादपुर विधानसभा की मैं बात कर रहा हूँ, आगरा से जलेसर ये फोर लेन की बात हुई थी। आज तक फोर लेन दो दो बार उद्घाटन हो गए, उस फोर लेन पर आज तक काम नहीं हुआ। तो ये सब मुद्दे न तो एत्मादपुर विधानसभा में विकास हुआ।
इसी मुद्दे के बाद आपने बीजेपी छोड़कर सपा ज्वाइन किया।
इन इन सब मुद्दों से
ये मानते हैं आप कि बीजेपी की सरकार में शिक्षा के ऊपर काम नहीं हुआ?
न शिक्षा के ऊपर बिल्कुल काम नहीं हुआ और नई शिक्षा नीति को लेकर अभी जो लेके आई है भारत सरकार, ये नई शिक्षा नीति पूरे उत्तर प्रदेश की शिक्षा को चौपट कर देगी, ये मैं दावे के साथ ये वादा कर रहा
दर्शकों को थोड़ा एक्सप्लेन करिए, क्या नई शिक्षा नीति है और किस तरह बर्बाद
हूँ। नई शिक्षा नीति जो सरकार तो कह रही है कि नई शिक्षा नीति ये पूरे जो विदेश के जो विश्वविद्यालय हैं, जो हमारे देश के नौजवान एक अच्छी शिक्षा लेने के लिए विदेशों में जाया करते थे, वो यहाँ रुक जाएंगे। मैं इस सरकार से पूछना चाहता हूँ कि शिक्षा की गुणवत्ता की बात ये शिक्षा करती है, क्या ये शिक्षा की गुणवत्ता जब क्वाली, क्वालिटी के अच्छे टीचर नहीं होंगे, बिना अच्छे शिक्षकों के गुणवत्ता परक शिक्षा कभी संभव नहीं है।
अगर आप एतमादपुर से विधायक हुए तो क्या प्राथमिकता होंगी?
मेरी प्राथमिकता एत्मादपुर विधानसभा में ऐसी शिक्षा के केंद्र खुलवाने की प्राथमिकता रहेगी जहां उस नौजवान वहां के एत्मादपुर विधानसभा के आसपास के लोग, गरीब और वंचित समाज समाज के लोग कम से कम शिक्षा, अच्छे स्तर की शिक्षा उन्हें मिल सके। और दूसरी मेरी प्राथमिकता रहेगी कि जो आज आज किसान भटक रहा है, आज किसान भटक रहा है और एत्मादपुर विधानसभा ही नहीं, जो पोटैटो बेस्ड एरिया है वहाँ पर हमेशा आलू उत्पादक किसान वहाँ पर खंदौली का आलू जाता है,
आलू पूरे भारत में खंदौली का आलू मशहूर है, पूरा साउथ खंदौली का AGRA से ही आलू जाता
आलू जाता है। तो आज मेरी प्राथमिकता रहेगी, मैं कृषि का प्रोफेसर शिक्षक हूँ, मैंने एमएससी किया, पीएचडी किया एग्रीकल्चर में। मेरा सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा कि एत्मादपुर विधानसभा के अंदर एक आलू की आलू के लिए पोटैटो प्रोसेसिंग यूनिट लगवाने का मेरे सबसे बड़ा मेरा मुद्दा रहेगा ये जो है।
है। मेरे साथ वीरेंद्र सिंह चौहान थे जो कि एत्मादपुर विधानसभा से प्रत्याशी हैं समाजवादी पार्टी के, जो कह रहे हैं शिक्षा के ऊपर और आलू के ऊपर, क्योंकि AGRA की अगर बात की जाए, खंदौली क्षेत्र की बात की जाए तो वहाँ का आलू पूरे भारत में जाता है, खासकर साउथ के अंदर AGRA के आलू का बहुत नाम है। तो एक प्रोसेसिंग प्लांट इनका लगाने का दावा है, देखते हैं चुनावों में क्या होता है। जेके न्यूज़ 24/7 के लिए AGRA से इकबाल खान।